नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me saheli पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कटहल की बड़ी की रेसिपी। आज कोई सब्जी पकौड़ा नहीं बनाऊंगी। आज मैं आपके लिए ऐसा रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप दो सालों तक भी स्टोर करके रख सकते हैं और बिल्कुल भी ये खराब नहीं होता है। जब कटहल का सीजन ना हो तब भी आप कटहल की सब्जी का मजा ले सकते हैं। तो आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से बनने वाली है। इस तरीके से आज से पहले आपने कटहल की बड़ी नहीं बना के स्टोर किए होंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है ना कि वीडियो को पूरा अच्छे से देख के समझ के फिर आप बनाएंगे बड़ी, तो आपके भी बड़ी बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनेगा, लंबे समय तक खराब भी नहीं होगा। तो यहाँ पर आप एक किलो दो किलो जितना भी कटहल का बड़ी बनाना चाहते हैं उस अनुसार से आप कटहल ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये एक केजी के करीब एक कटहल का टुकड़ा है, इसका ही बड़ी बना के आज मैं दिखाऊंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, कटहल को सब एक पानी से अच्छे से धो के साफ कर ली हूँ। यदि आप कटहल को छीलते भी हैं फिर भी आपको एक बार इसको पानी डाल के अच्छे से धो के साफ करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि कटहल का जो ये काटा काटा सा होता है इस पे बहुत ज्यादा धूल मिट्टी चिपका होता है, तो फिर हमारे बड़ी जो है खराब होने का डर होता है। तो देखिए, इसमें आधा कटहल जैसे दो टुकड़े में कर दी हूँ। दो टुकड़े करने से क्या होता है, जो इसमें दूध है कटहल के अंदर जो ग्लू टाइप का होता है वो निकल जाए। तो आप भी जब भी कटहल का बड़ी बनाएंगे तो इसे आधा घंटा पहले क्या कीजिएगा, कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद इसको इसी तरीके से रख देना है, जिससे कि इसके अंदर का जितना भी गोंद टाइप का है, ग्लू टाइप का चिपचिपा जो पदार्थ होता है वो सारा निकल जाए। तो ये काम आपको पहले करना है। तो अभी इसको थोड़ा देर और रख देती हूँ और सबसे पहले कटहल की बड़ी की तैयारी करके आपको दिखाती हूँ कि कटहल की बड़ी आज हम बनाएंगे कैसे और किस तरीके से। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको बहुत ही नई नई तरह की रेसिपी देखने को मिलता रहेगा, जो कि आप चाहे तो साल दो साल स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, कटहल की बड़ी में डालने के लिए ले ली हूँ हरा मिर्ची और जो हरा वाला लाल हो जाता है वो भी, और यहाँ पर अदरक का टुकड़ा ली हूँ। बहुत कोई क्या करते हैं कि बड़ी के अंदर लहसुन भी डाल के बनाते हैं, तो आपको डालना है तो आप डाल लें और नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं जैसे मैं सादा बना के आपको दिखाऊंगी। क्योंकि जब आप बड़ी का सब्जी बनाते हैं तो उसके अंदर हम लोग बहुत सारे मसाले डाल के फिर उसका सब्जी बना के तैयार करेंगे। तो इसके लिए बड़ी के अंदर आप मसाला डालना चाहे तो डालें, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। मिर्ची को इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको किसी भी चीज़ की पापड़ की रेसिपी चाहिए तो आप यूट्यूब पर सर्च करके हमारे वीडियो को देख सकते हैं। जैसे me saheli papad recipe आप सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, जो कि मैं पहले बना के डाली हुई हूँ एकदम आसान तरीके से।
तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे कि अदरक को और हरी मिर्ची को कट करके यहाँ पर तैयार कर ली हूँ। अब दोनों चीज को दरदरा सा हमें पाउडर बनाना है, लेकिन अभी इसका पाउडर नहीं बनाएंगे, अभी इसी तरीके से इसको रखेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं पैन को चूल्हे पर चढ़ा ली हूँ। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरा के साथ ही डालेंगे पांच से छह लौंग। आप सोच रहे होंगे कि ये सब मसाला बाद में भी पड़ सकता है, तो थोड़ा मसाला डालेंगे तो हमारा जो कटहल का बड़ी है वो खराब नहीं होगा। साथ में डालेंगे दस से बारह दाना काली मिर्च का और सारे चीज को अच्छे से भूनेंगे। बस इतना भूनिएगा कि मसाले से खुशबू आने लगे। और आज का जो मसाला तैयार करेंगे वो थोड़ा एकदम नए तरीके से, ऐसा तरीका आज से पहले आपने देखा भी नहीं होगा। तो कहीं भी वीडियो को आप थोड़ा सा भी स्किप मत करिए, क्योंकि आप साल भर के लिए कटहल के बड़ी बनाएंगे वो भी एकदम शौक से, तो अच्छा रहेगा तभी खाने में भी अच्छा लगेगा। ऐसा ना हो कि आप आधा थोड़ा वीडियो देख के बना लें और आपका जो बड़ी है वो कुछ ही दिन में खराब हो जाए। तो इससे क्या होगा कि मेहनत भी बेकार और आपका मन भी उदास हो जाएगा कि कैसा खराब हो गया हमारा बड़ी। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ ही सेकेंड में ये जो है मसाला हमारा चटकना शुरू हो चुका है। अभी क्या करेंगे, मसाले को दूसरे बर्तन में निकालेंगे और पैन के अंदर अभी हमें क्या करना है तो चलिए वो भी देख लेते हैं। तो अभी जीरा वाला मसाले को हमें निकाल लेना है और गैस अभी जले जला ही हुआ है। फिर से हमें पैन को यहाँ पर डाल देना है। और देखिए फ्रेंड्स पैन अभी अच्छा गर्म है, तो अभी क्या करेंगे, गैस को कर देंगे बंद। और पैन हमारा अभी भी गर्म है, बहुत अच्छा गर्म है। यदि आप ठंडा कर लिए हैं तो थोड़ा सा हल्का सा इसको गर्म कर लीजिएगा पैन को। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। आप देखते जाएं अभी मैं क्यों डाल रही हूँ इसमें, आपको बताती हूँ। साथ में डालेंगे यहाँ पर ये धनिया पाउडर, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा आपके कटहल के बड़ी में, तो थोड़ा सा और डाल देती हूँ। और काली मिर्च का पाउडर आप डाल सकते हैं, चाहे काली मिर्च जैसे मैं भून के दिखाई हूँ उस तरीके से भी आप भून के डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे हल्का सा लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि फ्रेंड्स हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल इसके अंदर कर रहे हैं तो थोड़ा सा लाल मिर्ची डाल देते हैं। और यहाँ पर डालेंगे हींग पाउडर, तो ये डालना बहुत जरूरी है, इससे आपके कटहल के बड़ी जो है वो लंबे समय तक खराब नहीं होंगे। और यहाँ पर गरम पैन के अंदर मसाला इसके लिए डाल रही हूँ क्योंकि मसाला में जो नमी रहता है वो सारा नमी खत्म हो जाए। कभी कभी होता है ना कि आप बड़ी को धूप में भी सुखाएं फिर भी मसाले की वजह से भी वो खराब हो जाता है। तो बस गरम पैन के अंदर ही हम सारे मसाले को डाल के और छोड़ देंगे। देखिए इस तरीके से फैला के छोड़ देना है, बिल्कुल भी आपको गैस को जलाना नहीं है, बस गरम पैन के अंदर डाल दीजिए क्योंकि ये सूखा मसाला है तो इससे जल सकता है आपके मसाले। इसमें ही रखने देते हैं, बाद में यूज कर लेंगे। तो चलिए अब मसाले की तैयारी कर ली जाए। तो सबसे पहले यहाँ पर मिक्सर जार लेंगे और इसमें ये अदरक वाला मसाला डाल देंगे।
और साथ में ये वाला भी मसाला डालेंगे जो जीरा, काली मिर्च और लौंग का मसाला है। और इसमें पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी का ही इसको थोड़ा सा दरदरा करके पीस लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मसाला हमारा पीस चुका है। अब सारे मसाले को हमें निकाल लेना है। फ्रेंड्स, इस तरीके की रेसिपी जो है आपको बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। मैं बहुत ही ज़्यादा अलग टाइप का कुछ रेसिपी लेके आती हूँ, तो आप हमारे चैनल से जुड़े, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में, फैमिली मेम्बर में वीडियो को शेयर भी कर दें। इससे क्या होगा, उन लोग को भी मन करेगा कि बना के रखा जाए इस टाइप की रेसिपी, तो वो लोग भी रख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मसाला जो है हमारा दरदरा सा तैयार हुआ है। जब ये आप बड़ी बनाएंगे ना, उसका सब्जी बनाएंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी के अंदर। अब ये वाला मसाला भी इसी में डाल लेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करके, और यहाँ पर आपको इसमें ढक्कन लगा के रखना है। देखिए कोई भी चीज से इसको आप ढक के रखें जिससे कि मसाला हमारा जो एकदम फ्लेवरफुल बना रहे। अभी यहाँ मस, मसाला जो है हमारा तैयार हो गया। अब इससे ज़्यादा कुछ भी मसाला नहीं डालेंगे। जब आप सब्जी बनाएंगे तो उसमें आप लहसुन, प्याज, सारे मसाले डाल के बना सकते हैं। तो चलिए अब कटहल को चेक कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर कटहल को रखे हुए अच्छा समय हो गया है और इसमें बिल्कुल भी ग्लू नहीं बचा है। और इसको एक बार अच्छे से धो के साफ कर ली हूँ। ये जो रहेगा ना इसका चिपचिपा वाला पदार्थ, तो उसी से हमारे जो है कटहल के बड़ी खराब होने का डर रहता है और उसका कलर भी काला हो जाता है। इस तरीके से हमें कटहल को काट लेना है। आपको आप बता रही हूँ तरीका, आप बहुत सारा भी बना के रख सकते हैं यदि आपको सुखाने का जगह ज़्यादा है। और फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा कि जब आप कटहल की बड़ी बना रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा इसको धूप में ही सुखाने का। धूप में सूखा हुआ बड़ी जो होता है बहुत ही अच्छा बनता है, क्योंकि वो बहुत जल्दी सूख जाता है तो इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और आपके यहाँ यदि धूप का व्यवस्था नहीं है और आपको मन कर जाए बड़ी बना के रखने का, तो आप पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, लेकिन उसका थोड़ा सा कलर जो है डार्क होगा। अब देखिए यहाँ पर जो ये वाला भाग है, जो कड़ा वाला भाग है, इसे हमें बिल्कुल हटा देना है। इस तरीके से हटा देंगे और कटहल के छिलका को हटा देना है, जैसा हम लोग कटहल छीलते हैं बिल्कुल वैसे ही इस तरीके से कटहल को छील लेना है। तो चलिए सारे कटहल को पहले छील लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि इसका बड़ी कैसे बनाएंगे।
तो यहाँ पर देखिए सारे कटहल को कट कर ली हूँ। अभी क्या करेंगे, यहाँ पर लेना है कोई भी बर्तन में आप पानी ले सकते हैं और इसमें कटहल को छोटा छोटा कट करके डालेंगे। थोड़ा बारीक बारीक ही काटेंगे इस तरीके से। आज का रेसिपी आप देख के कटहल के बड़ी बना के देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और साल भर आप इसको स्टोर कर लें, जब भी चाहें आपको मन करे कि कटहल का सब्जी खाया जाए तो कोई टेंशन नहीं रहेगा कि बाजार में है या नहीं है, आप झटपट से बना के खा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग कहाँ कहाँ से हमारे वीडियोज को देखते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, जिससे कि मैं उन लोगों का नाम ले सकूं अगली वीडियो में। तो देखिए इसी तरीके से हमें सारे कटहल को बारीक बारीक कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए सारे कटहल को कट करने के बाद पानी के अंदर डाली हूँ। अब क्या करना है कि जो पैन में मसाला बनाई थी वही पैन ले लेती हूँ और इसमें हमें दूसरा पानी डाल देना है। स्टेप बाय स्टेप बताने का ये मकसद है ना कि आपका भी बड़ी बहुत अच्छा बनके तैयार हो, बिल्कुल भी खराब ना हो। अब ये वाले पानी से कटहल को निकालेंगे और इसमें डाल देंगे और ये जो पानी है इसको हटा दीजिए। तो कटहल को आप कट करने के बाद एक से दो बार अच्छे से धो के साफ कर लीजिएगा, इससे जो इसका कसैलापन एक स्वाद होता है वो खत्म होगा। कटहल को चढ़ा दी हूँ चूल्हे के ऊपर और इसमें अभी कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ पानी और कटहल। और इसमें ढक्कन लगा देंगे और पाँच मिनट तक इसको उबालना है, क्योंकि कटहल बहुत पतला पतला कटा हुआ है तो पाँच मिनट में ही ये उबल जाएगा। तो कितना उबालना है आगे मैं आपको दिखाती हूँ। थोड़ा सा ये कटहल उबले उसके बाद एक बार थोड़ा सा इसको उलट पलट कर देंगे। कटहल को जितना अच्छा से पतला पतला स्लाइस करके काटिएगा तो उतना ही अच्छा से ये उबल जाएगा। और इसको कुकर में नहीं उबाल रहे हैं। अभी कटहल जो है उबलते हुए तीन से चार मिनट ही हुआ है, इसको अभी उबलने में और थोड़ा टाइम लगेगा। तो अभी कटहल को उबलते हुए सात से आठ मिनट का समय हो चुका है। अब इसको चेक करके एक बार देख लेते हैं। तो देखिए कटहल जो है अच्छे से उबल चुका है। तो अभी करेंगे गैस को बंद और यहाँ पर छन्नी के ऊपर सारे कटहल को निकाल लेंगे। इससे जो एक्स्ट्रा जो इसमें पानी है वो सारा पानी निकल जाएगा और कटहल हमारा अच्छे से छन भी जाएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। अच्छे अच्छे से रेसिपी अभी और भी आना बाकी है, तो आप हमारे सारे रेसिपी को देख पाएंगे। और इसके लिए आपको छोटा सा जो घंटी का निशान है उसे भी जरूर एक बार प्रेस करना होगा। इससे क्या होगा कि आपको समय का पता चल जाएगा कि मैं किस टाइम में वीडियो डाल रही हूँ, तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपकी मोबाइल। तो देखिए इसी तरीके से कटहल को हमें छान लेना है पानी से। और देखिए कितना सफेद सफेद सा ये बन के आया है। तो ये सफेद इसके कारण बना है, जो इसमें जो दूध रहता है उसको अच्छे से कट करके और निकलने के लिए थोड़ा देर छोड़ दीजिए। अब क्या करेंगे, कटहल को अच्छे से ठंडा होने देंगे। जो ये गर्म है ना, इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो चलिए इसे रख देती हूँ पंखे के हवा में, जिससे कि ये थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाए। तो यहाँ पर देखिए कटहल जो है अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब सारे कटहल को क्या करेंगे, तो यहाँ पर लेना है वही वाला जार जिसमें कि मसाला अभी पिसी थी। मसाले वाले जार में ही हमें कटहल को डालना है। थोड़ा थोड़ा सा कटहल डाल के दो से तीन बार में, जितना बार में अच्छे से ये बारीक हो सके तो इसको महीन करके पीस देना है। थोड़ा अच्छे से पीसिएगा तो फिर आपको बड़ी बनाने में थोड़ा सुविधा होगा, क्योंकि आज बड़ी बनाने का बिल्कुल नया तरीका लेके आई हूँ। इसमें पानी नहीं डालेंगे, ऐसे ही इसको पीसेंगे। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके दो से तीन बार में सारे कटहल को पीस के और रेडी कर ली हूँ। कटहल को पीसते समय यदि आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है, पीस नहीं रहा, ऐसे पीस जाएगा। यदि आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा टाइट है तो आप थोड़ा सा एक आध दो चम्मच इसमें पानी भी डाल सकते हैं। और पानी डाल के इसको अच्छे से बारीक कीजिएगा। जितना अच्छा से ये पिस जाएगा उतना ही अच्छा आपका जो है बड़ी बन के तैयार होगा। और अभी तक आप देख पा रहे हैं कि लग रहा है जैसे कि ये आलू हो, बिल्कुल भी कटहल के जैसा ये नहीं लग रहा है, क्योंकि इसका कलर जो है चेंज नहीं हुआ है। अभी क्या करेंगे, कटहल के बड़ी बनाने के लिए जो मसाला तैयार करके रखी हूँ वो वाले मसाले को हमें इसी के अंदर अभी डाल देना है। तो सारे ही मसाला यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ। इसमें मसाला डाल के और इस तरीके से दबा के और रख देंगे साइड में। अब कटहल की बड़ी बनाने के लिए हमें तो चाहिए होगा कोई भी चीज का दाल या बेसन, तभी इसका बड़ी जो है अच्छा बनके तैयार होता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे फ्रेंड्स कि इसे हम अलग कर देते हैं अभी, और यहाँ पर ले लेते हैं फुला हुआ दाल। तो यह है उड़द का दाल और यहाँ पर है मूंग का दाल। तो आज उड़द दाल और मूंग दाल दोनों ही मिक्स करके बड़ी बनाऊंगी। आप दोनों में से कोई एक दाल में भी बना सकते हैं, बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट बनेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर आप दोनों दाल ले सकते हैं, चाहे तो आप एक दाल भी में बना सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए जितना हमारा उड़द का दाल है उसका थोड़ा सा यानी दो मुट्ठी मूंग का दाल इसमें डाल दी हूँ, जिससे कि इसका जो स्वाद है और भी ज़्यादा बढ़ जाए। तो रात भर ये पानी में भीगा है तो बहुत अच्छे से ये फूल के सॉफ्ट हो गया है। तो अभी अगले सुबह क्या करेंगे, इसका पानी एक बार चेंज कर देंगे अच्छे से। तो यहाँ पर देखिए दाल को अच्छे से धो के साफ कर ली हूँ। अब दाल को भी कटहले वाले जार में डाल के और अच्छा से इसको भी अच्छे से पीसेंगे, एकदम बारीक करके इसका भी चिकना सा पेस्ट बनाएंगे। तो दाल को भी दो बार में पीसेंगे, क्योंकि एक बार डालने से ये अच्छे से नहीं पीसेगा। और छोटा वाला जार में पीस रही हूँ, आप बड़े वाले जार में पीस सकते हैं तो एक ही बार में हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दाल जो है हमारा पिस चुका है और इसी तरीके से बचे हुए सारे दाल को पीस के तैयार करेंगे। और दाल को अलग अभी रखना है, कटहल के साथ इसको नहीं रखेंगे। तो अभी दाल को क्या करेंगे, हाथ से पहले बहुत अच्छे से इसको फेंट के हल्का करेंगे। इस तरीके से बहुत अच्छे से आपको दस मिनट तक फेंटना है। तो यहाँ पर देखिए दाल को बहुत अच्छे से फेंट ली है और दाल एकदम हल्का हो गया है। तो अभी इसमें डाल देंगे सारे कटहल वाले पेस्ट को और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखिए ये बड़ी बनने के लिए तैयार हो गया है। अब चलिए इसका बड़ी बना के आपको दिखाती हूँ। अच्छे से फिर वापस से इसको फेंट लेना है, थोड़ा तेज तेज हाथ चलाइएगा तो ये बहुत अच्छे से फिट जाता है और बहुत अच्छा से ये तैयार हुआ है। जब दाल पीसी थी तो दाल में दो चार चम्मच के जितना पानी डाल के और दाल को अच्छे से पीसी हूँ। तो बस इतना ही पानी इसमें इस्तेमाल करना, बहुत ज़्यादा पानी पानी आपको नहीं डालना है। और इसमें जो है पानी, इसका नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बड़ी में नमक नहीं डालते। नमक डालने से इसके अंदर नमी हो जाएगा, फिर आपके बड़ी खराब हो सकते हैं। बड़ी बनाने के लिए आप कोई सा भी खाली पैकेट ले सकते हैं। इससे क्या होता है कि बड़ी बहुत आसान से और एक ही साइज का बनके तैयार होता है। अब सारे पेस्ट को इसमें भर लेंगे। तो पहले थोड़ा सा ऊपर से पॉलीथीन को मोड़ दीजिए, इससे क्या होगा ऊपर तक ये गंदा नहीं होता है। और सारे को भर लेते हैं। बहुत ज़्यादा है तो आप दो से तीन बार में भर के बना सकते हैं। बड़ी बनाने के लिए यहाँ पर एक थाली ले ली हूँ। आप ज़्यादा बनाएंगे तो इसको पुराना कोई दुपट्टा हो या कॉटन साड़ी हो या पॉलीथीन, किसी के भी ऊपर आप बना सकते हैं। अच्छे से इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे। जब आप थाली में बनाएंगे तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा। तो अभी पॉलीथीन में यहाँ पर थोड़ा सा कट लगा दी हूँ। आपको बड़ी छोटा बड़ा जैसा बनाना है उस हिसाब से आप कट लगाइएगा। और इस तरीके से देखिए बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं बना रही हूँ, थोड़ा छोटा छोटा ही हमें सारे बड़ी को बना लेना है। बहुत ही आसानी से बन जाएगा, बिना हाथ लगाए हुए आप बड़ी बना के रख सकते हैं।
छोटा छोटा ही बना रही हूँ, देख पा रहे हैं। तो इसी तरीके से हमें सारे बड़ी को बना लेना है। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ज़रूर से ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर बड़ी को बना के तैयार कर ली हूँ और अभी इतना बड़ी और बनेगा, इतना पेस्ट हमारे पास बाकी है। तो चलिए इसको बना के धूप में डालती हूँ सूखने के लिए। जब सूखता है फिर मैं आपको दिखाती हूँ सूखने के बाद। तो यहाँ पर देखिए कटहल का बड़ी जो है सूखने के बाद कुछ इस तरीके का बनके आया है। बहुत ही अच्छा एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा बड़ी बनके तैयार हुआ है। क्योंकि इसको धूप धूप में सुखाई हूँ। धूप में जब आप सुखाएंगे तो ये बड़ी बहुत अच्छा बनेगा। और नीचे से भी देखिए कितना जालीदार बना है। आप इसका सब्जी बना के खा सकते हैं, साल दो साल स्टोर भी करके रख सकते हैं। अच्छे से सुखाइएगा दो से तीन दिन तक, बिल्कुल भी इसमें नमी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो ये हो सकता है इसमें फंगस लग जाए। और बीच बीच में जब भी अच्छा धूप निकले तो आप बड़ी को बीच बीच में धूप में सुखाते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.